जहां पर हिंसा हुई है वो हिंसा कोई जातीय हिंसा नहीं है। स्थानीय एम पी रहते हुए राजीव प्रताप रूडी जी नहीं पहुंचे। जातीय मामला नहीं है, यहाँ पर अधिकार का मामला, हक का मामला है। इसको जातीय रंग देने का जो लोग प्रयास कर रहे हैं, कहीं ना कहीं समाज में वैमनस्यता फैलाना चाह रहे हैं, नफरत का माहौल खड़ा करना चाहते हैं, अपना राजनीतिक रोटी सेकना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी के वो नेता बयानवीर बने हुए हैं जो एम्बुलेंस इनके घर से पकड़े गए थे। ये जब अपने कार्यकाल में मधुबनी में जो कांड हुआ था, उस कांड के प्रति इनकी कितनी संवेदना थी यह स्पष्ट रूप से दिखा। भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं परसेप्शन की राजनीति करती है, कहीं ना कहीं समाज के अंदर विद्वेष की भावना पैदा कर, नफरत का माहौल खड़ा कर अपना राजनीतिक रोटी सेकना चाहती है।
नमस्ते, नाम मेरा आदित्य है और आप thepanchayat देख रहे हैं। अभी इस वक्त हमारी मौजूदगी राजद कार्यालय में है और यहाँ पे हम बातचीत करेंगे। आ, बिहार में भी कुछ दिन पहले जातीय हिंसा हुई छपरा के छपरा के मुबारकपुर माझी थाना के अंतर्गत। उस मामले को लेकर जो वहाँ के सांसद हैं छपरा से राजीव प्रताप रूडी, उस मामले को संसद भवन संसद में उठाए हैं। उनका कहना है कि साफ साफ बिहार में जब से जातीय जनगणना शुरू हुई है तब से जातीय जातीय हिंसा ज़्यादा छिड़ गई है। तो हमारे साथ राजद के प्रवक्ता एजाज अहमद है, जिनसे हम बातचीत करेंगे इस मामले पे। सर, राजीव प्रताप रूडी का ये कहना है बिहार में जब से जातीय जनगणना शुरू हुई है तो बिहार में जातीय हिंसा ज़्यादा होने लगी है, आप इस होने लगी है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि राजीव प्रताप रूडी जी, चूँकि उनको पता है कि जो जातीय जनगणना हो रही है ये गरीबों को, शोषितों को, वंचितों को और जो कमेरे वर्ग हैं, जो पिछड़ा है, जो अति पिछड़ा है, जो समाज से कटे हुए लोग हैं, उनको अधिकार देने के प्रति राज्य सरकार का फैसला है और राज्य सरकार उनके सारे मामलों का सर्वे करा करके स्पष्ट रूप से एक योजना आकार तैयार करेगा।
हम्म हम्म हम्म
उसी के माध्यम से हम उनको हर स्तर पर उनको हक और अधिकार देने के प्रति चिंतित हैं। और भारतीय जनता पार्टी की सोच बंच ऑफ थर्ड की राजनीति की रही है, जो कभी भी नहीं चाहता है कि गरीब और वंचित और पिछड़ा तबका का या अति पिछड़ा समाज के लोगों का उसको उसका वाजिब अधिकार मिले, इसीलिए वो विरोध कर रहे हैं। इसमें कहीं कोई जातीय मामला नहीं है, यहाँ पर अधिकार का मामला, हक का मामला है और हक और अधिकार के प्रति भी भारतीय जनता पार्टी किस तरह की राजनीति करती है ये स्पष्ट रूप से दिख रहा है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो छपरा में घटना हुई है, उस घटना स्थल तक अभी तक से स्थानीय एम पी रहते हुए राजीव प्रताप रूडी जी नहीं पहुंचे और वो हवा हवाई राजनीति कर रहे हैं।
जी
धरातल पर उनकी मौजूदगी होनी चाहिए थी, उनको मामला सद्भाव की दिशा में आगे बढ़ाना चाहिए था। जहां पर हिंसा हुई है वो हिंसा कोई जातीय हिंसा नहीं है, बल्कि राजनीतिक विद्वेष की भावना से और वहाँ पर स्थानीय चुनाव का एक आधार हुआ है, उसी के कारण इस तरह के मामले हुए हैं। इसको जातीय रंग देने का जो लोग प्रयास कर रहे हैं, कहीं ना कहीं समाज में वैमनस्यता फैलाना चाह रहे हैं, नफरत का माहौल खड़ा करना चाहते हैं, अपना राजनीतिक रोटी सेकना चाहते हैं। ऐसे लोगों को जनता ने पहले भी बेनकाब किया और आगे भी बेनकाब करेगी। भारतीय जनता पार्टी के नेता सबसे पहले ये स्पष्ट करें कि जो दो हज़ार इक्कीस में रावण सेना के द्वारा मधुबनी में हत्याकांड हुआ था और जिसमें इनके पूर्व मंत्री का नाम आया था, उस संबंध में इन्होंने चुप्पी क्यों साध ली थी? उस समय इनको वो मामले कहाँ दिख रहे थे? ये स्पष्ट करता है कि भारतीय जनता पार्टी की सोच किस तरह की है, उनकी नीति और रीति किस तरह की है। सबसे बड़ी विडंबना यह है कि भारतीय जनता पार्टी के वो नेता बयानवीर बने हुए हैं जो एम्बुलेंस इनके घर से पकड़े गए थे और वो एम्बुलेंस जिसमें बालू और शराब ढुलाया जाता था, वो स्पष्ट रूप से आम जनों ने भी देखा और आम जनों ने ही उसको उजागर करने का काम किया। ये स्पष्ट करता है कि भारतीय जनता पार्टी के जो स्थानीय सांसद हैं उनकी सोच किस तरह की है, उनका विचार किस तरह का है। दरअसल वो जनता के प्रति कम जवाबदेह हैं, अपने आर्थिक और अपने लोगों को लाभ कैसे पहुंचे इसके प्रति ज़्यादा काम करते हैं, इसीलिए इस तरह की राजनीति करते रहे हैं। इस तरह की राजनीति करने वालों को जनता ने पहले भी बेनकाब किया, आगे भी बेनकाब करने का काम करेगी।
सर, इसके पहले बिहार में बहुत ही जातीय हिंसा हुई, लेकिन उस मामले को तो राजीव प्रताप रूडी संसद में नहीं उठाए। उस टाइम पे एन डी ए की गवर्नमेंट थी, औरंगाबाद का ले लीजिए और भी कई जगहों का ले लीजिए, लेकिन राजीव प्रताप रूडी उस टाइम पे चुप थे। लेकिन इस वक्त बिहार में जब से महागठबंधन की सरकार बनी, एक छोटी सी भी घटना हो रही है तो सीधे बिहार से दिल्ली तक वो घटना पहुंच जा रही है।
देखिए, राजीव प्रताप रूडी जी हों या भारतीय जनता पार्टी के कोई नेता हों, ये जब अपने कार्यकाल में मधुबनी में जो कांड हुआ था उस कांड के प्रति इनकी कितनी संवेदना थी यह स्पष्ट रूप से दिखा। कोई लोग इनके ये बात कहने के लिए तैयार नहीं थे। उस समय सारे लोग चुप्पी साधे हुए थे। उस समय तो भारतीय जनता पार्टी सत्ता में साथ में थी, साझेदार थी, उनके मंत्री पर आरोप लगा था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को वो चीज़ दिखाई नहीं देती है। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं परसेप्शन की राजनीति करती है, कहीं ना कहीं समाज के अंदर विद्वेष की भावना पैदा कर, नफरत का माहौल खड़ा कर अपना राजनीतिक रोटी सेकना चाहती है। इसीलिए उनको हर मामले में राजनीति दिखता है और हमको हर मामले में मोहब्बत से लोगों को कैसे हम आगे बढ़ाने का काम करें, कैसे जन सरकार के मुद्दे पर जनता के लिए काम करें, ये हमारी चिंता है। यही हमारे और उनमें फ़र्क है। इसीलिए वो हर चीज़ में नफ़रत तलाशते हैं, हम हर चीज़ में मोहब्बत तलाशते हैं।
सर, लगातार चिराग पासवान भी महागठबंधन सरकार पे हमलावर हैं, लगातार आ, हमला बोल रहे हैं कि जंगल राज आ गया, ये आ गया, यहाँ मर्डर हो रहा है, यहाँ क्राइम हो रहा है। क्या इसके पहले मर्डर और क्राइम नहीं हो रहा था क्या बिहार में?
देखिए, कौन क्या बोलता है उसको सबसे पहले तो ये बात स्पष्ट करना चाहिए कि जब उनके क्वार्टर को खाली कराया जाता और क्वार्टर खाली कराने के समय में जिस तरह से बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के प्रतिमा को क्षतिग्रस्त किया गया, जिस तरह से दलित के सबसे बड़े नेता न बिहार ही नहीं बल्कि देश स्तर के माननीय रामविलास पासवान जी की मूर्ति को किस तरह से वहाँ पर फेंकवाने का काम भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने किया, उस पर इनका कभी भी वक्तव्य नहीं आया। उस समय ये सड़कों पर आकर के कहते थे कि हमारे साथ जो अन्याय हुआ उसको मैं भूल नहीं सकता हूँ, जो अपमान हुआ उसको भूल नहीं सकता हूँ। अफसोस की बात है कि उस अपमान को जो उनके पिता के साथ, जो दलित समाज के सबसे बड़े सिरमौर के साथ इस तरह की घटनाएं, उस समय की घटनाओं को ये अपमान को भूल करके कहीं ना कहीं अपमानित होने के बाद भी उनके साथ खड़े हो गए हैं, जो इनको न तीन में मान रही है न तेरह में मान रही है। इनकी राजनीतिक स्थिति कहाँ पहुँचने वाली है ये कुछ समय बाद पता चलेगा। चूँकि Bharatiya Janata Party use and throw की राजनीति करती रही है। दो हज़ार बीस में इनका इस्तेमाल किया और दो हज़ार दो हज़ार तेईस में पुनः इस्तेमाल करने की नीति अपनाया है। ये स्पष्ट करता है कि भारतीय जनता पार्टी की सोच किस तरह की है। भारतीय जनता पार्टी की सोच के साथ जो लोग खड़े होना चाहते हैं उनको सबसे पहले अपमान होने, अपमानित होने वाली घटना को भी याद रखना चाहिए।
अच्छा, शुक्रिया सर। शुक्रिया सर।
बहुत धन्यवाद।
तो हमारे साथ एजाज अहमद जी राजद से प्रवक्ता थे, जिन जिन्होंने बातचीत किया, साफ साफ कहा कि राजीव प्रताप रूडी अपना रोटी सेक रहे हैं, अपनी राजनीति की रोटी सेक रहे हैं। और भी इन्होंने क्या कुछ कहा आपने सुना ही। तो ऐसे ही तमाम अपडेट्स खबरों के लिए बने रहिए thepanchayat के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।